तो नमस्कार दोस्तों, आज अपन उस टॉपिक के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं जिस टॉपिक के बारे में पूरा भारत और पूरा विश्व जानने के लिए इच्छुक है। तो कुछ रोचक जानकारी मैं आज आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। और रोचक जानकारी देने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप कोरॉना वायरस के बारे में जानते हैं तो भी पूरा वीडियो ध्यान से सुने, और कुछ फ़ोटोज़ इमेजेस आपको स्क्रीन में दिखाई दे रहे होंगे, ये भी आपके लिए कहीं ना कहीं लाभदायक रहेंगे। तो यह जो कोरॉना वायरस के बारे में अगर आप थोड़ी सी डिटेल अगर आप रखते हो तो ठीक है, और नहीं रखते हो तो पूरा सुनिए। और अगर आपको इसके बारे में अगर कंप्लीट नॉलेज है तो भी कृपया एक बार पूरा का पूरा वीडियो ज़रूर देखें, कहीं ना कहीं आपको नई जानकारी मिलेगी ही सही, ये मेरा वादा है। कोरॉना वायरस जो है एक प्रकार का ये वायरस का उप परिवार है। जो कोरोना जो वायरस है ये उप परिवार, इसका वायरस का एक जो छोटा और भी इससे जो जो छोटा होता है वायरस, वो एक ये कोरॉना वायरस है। तो ये जो है कोरॉना वायरस, कई वायरस जो होते हैं प्रकार, कई वायरसों के जो प्रकार होते हैं उनके आ, उनके प्रकारों का एक ये समूह है, एक ग्रुप है, जो स्तनधारी जो होते हैं और पक्षियों में जो रोग के जो कारक होते हैं, या तो जो स्तनधारी होते हैं या फिर जो पक्षियों में जो रोग जो होते हैं ये उनसे आता है। यह आर एन ए वायरस होते हैं, आर एन ए वायरस, ये इस प्रकार के वायरस होते हैं। मानवों में यह जो होता है श्वास तंत्र संक्रमण के कारण यह होते हैं, जो श्वास जो तंत्रिकाएं जो होती हैं उनके कारण होता है, जो अधिकांश रूप से मध्यम गहनता के लेकिन कभी-कभी जानलेवा होते हैं ये वायरस। आ, दोस्तों इसके बाद मैं आपको बता दूं, गाय और जो सुअर में ये अतिसार और मुर्गियों में ये ऊपरी श्वास तंत्र के रोग के कारण बनते हैं। गायों में जैसे सुअरों में इनमें या फिर मुर्गियों में जो श्वास तंत्र जो होते हैं उनके वो कहीं खराब जो रहते हैं तो उनके कारण ये बनते हैं। इनकी रोकथाम की अगर बात की जाए तो कोई टीका या फिर वैक्सीन या फिर वायर रोधी अभी उपलब्ध कुछ भी नहीं है, और उपचार के लिए प्राणी की अपने प्रतिरक्षा प्रणाली पर निर्भर करता है, जो स्वयं के ऊपर ही डिपेंड है कि वह किस प्रकार से उसका इलाज कर रहा है। आ, मतलब एक प्रकार से व्यक्ति अनजान हो गया कि वो करे तो क्या करे और नहीं करे तो क्या नहीं करे, उस आधार पर। और रोग लक्षण जैसे कि निर्जलीकरण या डिहाइड्रेशन, ज्वर आदि का उपचार किया जाता है ताकि संक्रमण से लड़ते हुए लड़ते हुए शरीर की शक्ति बनी रहे। कुछ इमेजेस आप कोरॉना वायरस के देख चुके होंगे। आ, इसका जो ग्रुप है वो है S A S S R N A, और जो ये एक प्रकार का वाई, वायरस है। और इसके जो जगत की अगर बात करें अपन तो राइबोवीरिया इसका जगत का नाम है। इसका जो संघ जो है, संघ एक प्रकार से अनिश्चित है, और अगर इसके उपकूल की अगर बात करें तो ऑर्थो कोरोना विरिनाई इसका उपकूल हो जाता है। लेकिन चीन के बारे में अब जो हमारी जो मेन टॉपिक जो स्टार्ट होने वाला है कि चीन कोरॉना वायरस की उत्पत्ति कहाँ से हुई है, तो ध्यान से सुनिए दोस्तों, चीन के वुहान शहर से। जनरल नॉलेज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो आजकल के जो एग्जाम्स आ रहे हैं उनमें। चीन का जो वुहान शहर है वहाँ से ये उत्पन्न हुआ था 2019 नोवेल कोरॉना वायरस। इसी समूह के वायरसों का एक उदाहरण है ये, इसी समूह का कोरॉना वायरस इसी समूह का एक उदाहरण है जिसका संक्रमण, जिसका जो फैलाव है एक प्रकार से 2019-20 काल में तेजी से उभरकर वुहान कोरॉना वायरस प्रकोप के रूप में फैलता जा रहा है। हाल ही में जो इसका जो नया नाम रखा गया है, हाल ही में जो किसने रखा है नया नाम, डब्ल्यू एच ओ ने, डब्ल्यू एच ओ ने रखा है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिन्होंने C O V I D COVID nineteen इसका ये मैसेज रखा है। और इसकी जो नाम की जो उत्पत्ति होती है ये लातीनी भाषा से होती है एक प्रकार से, जिसमें कोरोना का अर्थ होता है मुकुट होता है, मुकुट। और इस वायरसों के कणों के इर्द गिर्द उभरते हुए कांटे जैसे ढांचों से इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, सूक्ष्मदर्शी में मुकुट जैसा आकार दिखता है, जिस पर इसका नाम रखा गया है। इस आधार पर इसका नाम रखा गया है। यह वायरस भी जानवरों से आया है। ज़्यादातर लोग जो चीन शहर के जो केंद्र में स्थित हुआनन सीफूड होलसेल मार्केट में खरीदारी के लिए आते हैं, या फिर अक्सर काम करने वाले लोग जो जीवित या नववध के लिए किए गए जानवरों को बेचते थे, जो इस वायरस से ये संक्रमित हुए हैं। तो इस जानकारी के बाद अगर अपन और अगर बात करें इसकी कि कोरॉना वायरस से संबंधित अपन जो इसका प्रकोप है उससे संबंधित, तो इसकी कुछ आगे जानकारी, ये अब राजस्थान में भी थोड़ा बहुत शायद इसका प्रकोप है। वसुंधरा राजे जो है और उसका जो बेटा जो है उनकी भी खबरों के मुताबिक उनको भी कोरॉना वायरस से वो भी पीड़ित हैं। तो कोरॉना वायरस के बारे में आ, सबसे बढ़िया तो बात तो यही है कि मतलब आ, कुछ इमेजेस आपको दिखी होगी कि सोशल घर में ही ऑफिस बना लो, सारा सब कुछ काम वहीं पे कर लो, आ, या फिर ग्रुप में शामिल मत हो। आ, अब अपन बात करेंगे कि शार्क, इसकी जो चर्चा है कि कोरोना में दुनिया भर में अब तक केवल दस हज़ार दो सौ चौवन लोगों की मौत हो चुकी है। अब तक ईरान में अब तक कोरोना से आठ सौ तिरपन और दक्षिण कोरिया में इक्यासी लोगों की मौत हो चुकी है। सिर्फ इटली में ही अब तक कोरोना से दो हज़ार।